श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंदरमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्दों इस दिन चंदरमा आपकी कुंडली में 11 भाव में है जी हाँ 11 भाव यानि लाबस्तान लाबस्तान में चंदरमा के होने से आपके लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब जरूर दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा, हर मनो कामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरबूर रहोगे पेंडिंग कामों को इस वक्त आप पूरा कर सकते है इस दिन आपका मन प्रसंद रहेगा, टेंशन फ्री रहोगे, पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुवात करोगे इस दिन आपको कोई ऐसी खुशी भी प्राप्त हो सकती है, जिसके बारे में आपने सोचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सोच मिलेगा, परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए कापी उत्तम है, इस समय में निवेश करने से आपको चार गुना तक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी income में बड़ोत्री हो सकती है, आपको इस समय में धनलाब भी हो सकता है अगर आप business करते है और वो अगर पार्टनररशीप में है तो business partnership में आपको अच्छा लाब इस समय में मिल सकता है इस समय में आपकी married life मदूर रहेगी, घर परिवार में प्यार और शान्ती का माहोल रहेगा, परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए, खुशिया मनाने के लिए काफी अच्छा समय है, आपके partner से और परिवार से इस समय में आपको पूरा सहयोग मिलेगा, यह समय यात्राय क करने के लिए भी बेहतरीन रहेगा, यात्राओं से आपको लाब हो सकता है, बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते हैं या फिर आपके profession के लिए यात्रा करते हैं, तो उसमें भी आपको लाब मिलेगा, इस समय में आपकी love life में romantic माहोल रहेगा, लव लाइप के लिए द अंकित मिल रहे हैं, खरीददारी करने के लिए समय अनुकोल रहेगा, ये समय स्टूडन्स के लिए भी काफी शुपसाबित होगा, पढ़ाई में concentrate कर पाओगे, इस समय में चंद्रमा की क्रिपा आपको मिल रही है, चंद्रमा आपको एकाग्र कर रहे हैं, जिस वज़े से कम समय में ज्यादा विद्या इस समय में आप गरहन कर पाओगे, इस समय में आप जैसे चाहोगे वैसे रिजल्ट्स भी ला सकते हो, मेहनज जारी रखना ज़रूरी रहेगा, नोकरी के ख्षेत्र में भी आपको प्रशंसा मिलेगी, आपका किया गया काम लोगों को बैठना होगा, इस वक्त आप अपनी पर्सनेलिटी पर ज्यादा ध्यान दोगे, इस समय में आप शो की नजर आओगे, आप से लोग आकरशित हो सकते हैं, आपकी बोली में मिठास रहेगी, स्वभाव में गंविरता दिखेगी, समय आपके लिए हर प्रकार से शुब है, जी हाँ ये दिन आपके लिए हर तरे से शुब रहेगा, इस दिन का पूरा लाब उठाए, अटके पड़े काम इस दिन पूरे कर ले, और इस दिन को पूरी तरे से एंजॉय करने की कोशिश जरूर करे, इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, आप एनरजिटिक होगे, स्वस्त और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे, इस दिन का पूरा लाब जरूर उठाए, इस दिन आपके लिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा, और आठ अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस्तों, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्त आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगा दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते या चपल डायरेक्ली उतार देते है दोस्तो ध्यान रखे जूते च जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्ली साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल श चोटे मोठे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं, तरक्की ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद.